वो दिन गए जब लोग TATA के कार से दूर भागते थे और वो दिन भी गए जब कार के नाम पर बस मारुति ही दिखती थी। दिन बदल रहा है, मौसम बदल रहा है, हर चीज़ में बदलाव हो रहा है। इसलिए कुछ कार वालों टाइम पर सुधर जाओ तो दुनिया आज भी तुम्हारी है। कल भी कमाते थे, आज भी कमा रहे हो और आगे भी कमाओगे। अगर नहीं सुधरोगे तो वो दिन भी दूर नहीं जब तुम भी हाथ पे हाथ धरे बैठे रह जाओगे और यहाँ कोई और ही बाजी मार जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mangal Deep. तो आ जाते हैं आज के मुख्य सवाल पर। 2021 में हमें TATA की Car क्यों लेनी चाहिए? तो इसके पीछे पांच मुख्य कारण। सबसे पहला कारण है सेफ्टी। कोई भी कंपनी अपने कार के अंदर कितनी भी खूबियाँ क्यों ना डाल दे, अगर उसके अंदर सेफ्टी फीचर ना हो तो पाँच छः लाख खर्चा करके अपने और अपने फैमिली के जान के साथ खिलवाड़ करने से बचना चाहिए। ऐसे कार को सीधा सीधा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि रोड पर चलते एक सेकंड नहीं लगता अनहोनी होने में। अगर आपको फिर भी लगता है सब गधे की तरह जिसको ले रहे हैं हम भी उसी को लेंगे क्योंकि उसका रीसेल वैल्यू अच्छा है, मार्केट में उसका वाहवाही है, इसको लेंगे तो इंटेलिजेंट पर्सन कहलाएंगे, अदरवाइज सबके सामने मजाक बनकर रह जाएंगे। जो भी हो दोस्त, सेफ्टी बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है अदर किसी चीज़ के मुकाबले, क्योंकि ये चीज़ अभी आपको नॉर्मल लग रहा होगा, मगर जिस दिन कोई बाई चांस अनहोनी हो गई तब आपको सोचने का मौका नहीं मिलेगा, तब सारे खूबियाँ धरी की धरी रह जाएगी। इसलिए जो भी कार आपके बजट के हिसाब से अच्छा सेफ्टी प्रोवाइड करे, आपको आंख बंद करके उसकी तरफ चले जाना चाहिए, चाहे वो किसी भी कंपनी का क्यों ना हो। क्योंकि जिस बजट में हम कार लेते हैं उस रेंज में जितने भी कार कंपनी हमें कार प्रोवाइड करती है सब लगभग लगभग एक ही जैसा होता है, बस अठारह बीस का फ़र्क होता है। कोई ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए बिल्ड क्वालिटी के साथ खिलवाड़ करता है तो कोई कम प्रॉफिट कमाने के लिए बिल्ड क्वालिटी अच्छा देता है। और रही बात TATA की, जिसके बारे में बोलने की ज़रूरत नहीं है, उसके हर एक चीज़ में क्वालिटी और कस्टमर की सेफ्टी ज़्यादा मैटर करती है। आप फिलहाल मार्केट में अवेलेबल TATA की हर एक सेगमेंट की कार देख सकते हैं, आपको सारे कार चार पाँच स्टार की सेफ्टी रेटिंग के साथ मिलेगा। दूसरा कारण है सबसे सस्ता। TATA की शुरुआत टियागो से होती है, जो कि Maruti Swift, Hyundai Santro, Maruti Celerio, WagonR इन सब कार के सेगमेंट में आती है। अगर इन सबसे कंपेयर किया जाए तो आपको हर एक पॉइंट में लगेगा Tata Tiago बेस्ट और चीप है, जो कि प्राइस के हिसाब से बेटर क्वालिटी प्रोवाइड कर रही है। टियागो जिस प्राइस में जो सब चीज़ें प्रोवाइड कर रही है उसी प्राइस में दूसरे कंपनियां सेम चीज़ें प्रोवाइड नहीं कर पा रही है। और सबसे बड़ी बात सेफ्टी, जिसको तो भूल ही जाना चाहिए। आपको TATA छोड़कर पाँच सात लाख के सेगमेंट में मिलने वाले किसी भी कारों में सेफ्टी नहीं मिलेगा। तीसरा कारण TATA सर्विस।
अगर TATA Car बदनाम है तो इसके सर्विस के वजह से ही है। फिलहाल 2018 के बाद मार्केट में जितने भी TATA के कार्स है, चाहे वो टियागो हो, nexon हो, altroz हो, इन सभी के 90% ऑनर्स अपने Car को लेकर बहुत ही ज़्यादा हैप्पी है, क्योंकि प्रोडक्ट को लेकर उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्राइस के हिसाब से प्रोडक्ट में कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया, जैसा प्राइस वैसा प्रोडक्ट दिया गया है। बस सर्विस को लेकर आज भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है जो कि सुनने को मिलता है, मगर मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं भी लास्ट थ्री मंथ से टियागो ऑनर हूँ और मैंने भी अपनी Car की फर्स्ट सर्विस करवाई है, जहाँ पर मुझे कोई प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिला है। बस थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया था, बस यही प्रॉब्लम है, अदरवाइज़ अच्छा था। मैंने अपने फर्स्ट सर्विस एक्सपीरियंस के बारे में भी वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक यहाँ आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। TATA आजकल अपने प्रोडक्ट के साथ साथ अपने सर्विस पर भी बहुत ही ज़्यादा ध्यान दे रही है और इम्प्रूव करने में लगी हुई है, और वो दिन भी दूर नहीं जब इनके सर्विसेज भी एक क्लास होने लगेंगी। चौथा कारण, देसी प्रोडक्ट। एक टाइम ऐसा था इंडिया में देसी चीज़ों को कोई भी वैल्यू नहीं दिया जाता था। कोई भी प्रोडक्ट के बारे में लोगों को ऐसा लगता था पता नहीं कौन ऐरा गैरा देहाती ने इस प्रोडक्ट को बनाया होगा, जो कि कोई काम का नहीं होगा। लोग विदेशी चीज़ों पे जान छिड़कते थे क्योंकि उनको लगता था गोरे और चाइनीज ही प्रोडक्ट को डेवलप कर सकते हैं, इंडियन की बस की बात नहीं है। यही एक कारण है आज भी हम इंडियन अपने बच्चों को बाहर पढ़ने के लिए भेजते हैं और उनको वही किसी बड़े कंपनी में सेटल होने के लिए बोल देते हैं। अगर इंडिया में देसी चीज़ों को ज़्यादा वैल्यू दिया जाता तो हमारे बच्चे ना ही बाहर जाते, ना ही हमें किसी कंट्री के आगे हाथ फैलाना पड़ता। और जो भी हो, कोरोना के बाद से देसी चीज़ों पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, TATA MOTORS के जितने भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट होता है सब कुछ इंडिया में ही होता है। ये ना ही किसी का कॉपी करते हैं और ना ही किसी से इंस्पायर्ड होकर कुछ बनाते हैं, जो करते हैं खुद के दम पर करते हैं। आखिरी कारण, इंडिया को आगे बढ़ाने के लिए इंडियन चीज़ों को सपोर्ट करो यार, और वोकल फॉर लोकल बनो। सिर्फ TATA ही नहीं, जितने भी इंडियन ब्रांड है उन्हीं को प्रायोरिटी पर रखो, उसके बाद किसी और को, क्योंकि इससे जितने भी इंडियन मैन्युफैक्चरर और बिजनेसमैन है उनको एक अलग ही बूस्ट मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग बिजनेस करने का सोचेंगे, इससे हमारे देश का ही भला होगा हर तरफ से, चाहे एम्प्लॉयमेंट की तरफ से हो, जीडीपी ग्रोथ को लेकर हो, डेवलपमेंट को लेकर हो, हर तरफ से भला हमारा ही होगा। तो वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो अब आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।